सामान्यतः एक धारणा है कि धन और स्त्री माया है। क्या सच में ये आर वीमेन माया? क्योंकि श्रील प्रभुपाद भागवतम के तात्पर्य में कई बार बताते हैं कि women blocks the path to self realization, यानी स्त्रियां और अत्यधिक धन से आसक्ति आत्म साक्षात्कार के मार्ग में ये अवरोधक बनती हैं, ब्लॉक्स वो रोक देती हैं। तो इस चीज को हमें लिटरल सेंस में ना समझ के इसके भावार्थ को समझना चाहिए। मटेरियल वर्ल्ड और स्पिरिचुअल वर्ल्ड, यानी हम क्या चाहते हैं कि हम मटेरियल वर्ल्ड से निकल के स्पिरिचुअल वर्ल्ड में जाएं, यानी मटेरियल कॉन्शियसनेस से स्पिरिचुअल कॉन्शियसनेस में रहें। तो कभी-कभी लोग ये सब इसके अर्थ को न समझकर लोग निंदा कर दे, करने लगते हैं, सब मोह माया है, सब व्यर्थ है। ऐसा नहीं है, हर चीज की उपयोगिता है। तो धन की भी उपयोगिता है। और कभी-कभी लोग ISKCON पे आक्षेप भी लगाते हैं कि ये लोगों को ब्रह्मचारी बना देते हैं, पढ़े लिखे लड़कों को गुमराह कर देते हैं। ऐसा नहीं है। जैसे कोई शिक्षक है, शिक्षक क्लास में पढ़ाता है, सबको शिक्षक नहीं बनाता है, लेकिन कुछ बच्चे उसके टीचिंग स्टाइल से इंस्पायर्ड होके कुछ एक दो एक बच्चे टीचर बनते हैं, कई बच्चे आईएएस ऑफिसर बनते हैं, कई बच्चे लॉयर बनते हैं, कई उसमें इंजीनियर बनते हैं, डॉक्टर बनते हैं, कुछ मैनेजमेंट में जाते हैं, कुछ पॉलिटिक्स में जाते हैं। तो वैसे ही धर्म की शिक्षा देने वाला सभी को धर्म के लिए प्रेरित करता है, लेकिन आवश्यक नहीं है कि सभी लोग ब्रह्मचारी बने, क्योंकि स्त्रियों के प्रति आदर की भावना बहुत जरूरी है। जो व्यक्ति जितना रेस्पेक्टफुल होगा उतना माया के प्रभाव से मुक्त होगा। तो माया, जैसे रावण है, रावण के लिए माँ सीता जो गॉडेस ऑफ फॉर्चून है, उसके लिए गॉडेस ऑफ डिस्ट्रक्शन बन गई <laughs> रावण के लिए। जो गॉडेस ऑफ लर्निंग है सरस्वती, तो है, यदि उनसे कोई लाभ ले सकता है। लेकिन जब हम स्त्री को समुचित आदर नहीं देते हैं और फिर उसे केवल और केवल हम अपने इंद्रिय तृप्ति के विषय के रूप में व्यवहार करते हैं, तो जरूर स्त्री माया बन सकती है या धन भी माया बन सकता है। तो ब्रह्मचारी कुछ लोग होंगे जो ब्रह्मचारी बनने की प्रेरणा मिलती है उनको, उनको लगता है कि सब सच में ये बड़ा उलझन है, बड़ा झंझट का काम है, <laughs> ये सब संभालना और ये सब नहीं निभा पाऊंगा मैं, तो ठीक है, उनको कहा जाता है ठीक है आप इस तरह से ट्राई करो। लेकिन कुछ लोग हैं जिनका मन स्थिर होगा शादी विवाह करके ही, <laughs> तो उनको इस तरह सलाह दी जाती है। जैसे कुछ पानी में रहने वाले हैं, घड़ियाल वगैरह, वो पानी के जीव हैं, पानी में रह सकते हैं, जमीन पे नहीं रह सकते हैं। लेकिन हाथी है वो जमीन पर रह सकता है, पानी में नहीं रह सकता है, उसकी शक्ति पानी में नहीं होती है। तो वैसे ही कुछ कुछ होते हैं ऐसे स्वतंत्र जीवन यापन करने वाले सिंह जैसे, <laughs> वो ऐसे जंगल में घूम सकते हैं बिना माया से प्रभावित हुए। लेकिन अधिकांश लोग के अंदर क्या है, जानवरी वृत्तियां भरी पड़ी हैं। यदि उनको ठीक से कंट्रोल ना किया जाए, उनको एक खूंटे में ना बांधा जाए, तो ये समाज क्या बन जाएगा, पशु का समाज बन जाएगा। तो शादी ब्याह की व्यवस्था है समाज में ताकि लोगों का मन शांत रहे और जो हमारे जीवन का लक्ष्य है कि कृष्ण पर हम कैसे फोकस करें। उद्देश्य है कृष्ण को प्रसन्न करना, भगवत प्राप्ति, लेकिन कोई एकदम से जंप नहीं कर सकता है वहां पे, तो उसको धीरे धीरे प्रगति करनी चाहिए। क्योंकि जब तक मन की जो मांगे हैं, विशेष रूप से बद्ध अवस्था में, वो पूरी नहीं की जाती है, जैसे खाना है, सोना है और भी जो भी आवश्यकता है, तो उसका माइंड क्या हमेशा एजिटेटेड रहेगा, हमेशा रेस्टलेस रहेगा। तो इस तरह से उद्विग्न मन से वो कभी भी भगवान की भक्ति नहीं कर सकता है। तो प्रारंभ में वो स्वयं की चेतना में रहता है, थोड़ा बड़ा होता है, फैमिली फ्रेंड्स बनाता है, फिर कुछ अपने समाज के लिए कार्य करता है, फिर देश के लिए कार्य करता है। लेकिन सब सर्वश्रेष्ठ चेतना में, सब सर्वाधिक उच्च चेतना में व्यक्ति भगवान की भक्ति करता है। तो इसलिए इसलिए प्रभुपाद कहते हैं Krishna consciousness the top most yoga system. तो यदि हम भगवान की भक्ति करते हैं तो भगवान की भक्ति में इतनी शक्ति है कि चाहे हम कितने भी सुंदर से सुंदर स्त्रियों से क्यों न घिरे रहें, हम उससे प्रभावित नहीं होंगे। वैसे ही धन का अंबार भी लगा होगा तो जब हम ये सोचेंगे ये धन मेरे लिए है, मेरे इंद्रिय तृप्ति के लिए है, तो जरूर वो धन माया है और वो स्त्री माया है, जब हम अपने सुख के लिए केवल विचार करेंगे। लेकिन हम जब विचार करेंगे नहीं, ये धन भी कृष्ण का है और ये स्त्री भी कृष्ण की है, हमें भगवान की ही सेवा में इसे उपयोग में लाना है, तो फिर इस प्रकार से धन और स्त्री माया नहीं बनकर हमारे लिए सहयोगी बनेगी। तो एक पत्नी भी एक भगवान की कृपा के रूप में एक पुरुष को आत्म साक्षात्कार के मार्ग पे प्रगति में सहायक बन सकती है। तो इसलिए हमें इस तरह से ब्लंट स्टेटमेंट नहीं देना चाहिए कि स्त्री माया है और स्त्री से संपर्क रखने वाला बिल्कुल नरकगामी होगा <laughs> या वो आध्यात्मिक जीवन में कोई प्रगति नहीं कर सकता है। ये सब कुछ निर्भर करता है कि हम किस भावना में किन चीजों का व्यवहार करते हैं। श्रील प्रभुपाद की जय।